वरुण धवन की फिल्म भेड़िया रिलीज हो चुकी है। इसमें वो इच्छाधारी भेड़िया बने हैं। इस फिल्म में वरुण धवन की परफॉर्मेंस देखकर बस यही लगता है कि उन्हें आगे चलकर और भी सीरियस और इंटेंस रोल एक्सप्लोर करने चाहिए। भास्कर के रूप में वरुण ने सरप्राइज ही दे दिया है। दीपक डोबरियाल और अभिषेक बनर्जी ने शानदार काम किए हैं। वेल, दोस्तों आपको बता दें कि क्रिएचर कॉमेडी Bollywood के लिए एक नया जॉनर है। अपनी फिल्मों के जरिए डायरेक्टर अमर कौशिक की हमेशा से कोशिश रहा है कि वो अपने दर्शकों को एक अलग मिजाज की फिल्म से इंट्रोड्यूस करवा सके। Bollywood एक्टर वरुण धवन की भेड़िया भी इसी कोशिश का हिस्सा है। इस क्रिएचर फिल्म में अमर की कॉमेडी का तड़का कितना परफेक्ट तरीके से लग पाया है, इसे जानने के लिए तो दोस्तों आप इस वीडियो को देखिए। मेट्रो सिटी दिल्ली के भास्कर यानी कि वरुण धवन को अरुणाचल प्रदेश स्थित जीरो में रोड बनाने का प्रोजेक्ट सौंपा गया है। ज्यादा प्रॉफिट कमाने की लालच में भास्कर जंगलों के बीच से रास्ता निकालने का प्लान बना रहा है। हालांकि भास्कर को इसकी जानकारी नहीं है कि जो महज उसके लिए प्रोजेक्ट है वो वहाँ के लोगों की जिंदगी है। प्रोजेक्ट के सिलसिले में अरुणाचल की जीरो पहुंचकर भास्कर की मुलाकात पांडा यानी कि दीपक डोबरियाल से होती है, जो लोकल लोगों और भास्कर के बीच कम्युनिकेटर का काम करता है। इसी बीच पांडा उन्हें एक अफवाह यानी कि विषाणु की जानकारी देता है, जिससे भास्कर को पता चलता है कि जंगल में एक विषाणु रहता है और वो लोगों का शिकार करता है जो जंगल को हानि पहुंचाने की कोशिश करते हैं। बल काम के सिलसिले में जंगल से गुजर रहे भास्कर भेड़िए की चपेट में आ जाता है और बचते बचाते भेड़िया उसे काट लेता है। हालांकि इसके बाद से भास्कर की जिंदगी पूरी तरह से बदल ही जाती है, क्योंकि उसे एहसास होता है कि उसमें भेड़िए वाली शक्ति आ गई है। इच्छाधारी भेड़िया बन चुके भास्कर को इस मुसीबत से छुड़ाने में जनार्दन यानी कि अभिषेक बनर्जी, जेमिन यानी कि पालिन कबाक और रेड डॉक्टर यानी कि कृति सेनन मदद करते हैं। भेड़िया से क्या भास्कर आम इंसान बन पाते हैं? क्या वो प्रोजेक्ट बनाने में कामयाब हो पाते हैं? विषाणु की क्या कहानी है? इन सब सवालों के जवाब के लिए आपको तो थिएटर का रुख ही करना पड़ेगा। जंगल जानवरों वाली क्रिएचर फिल्म अपने आप में एक टफ जॉनर रही है और आज के दौर में लोगों को कॉमेडी फिल्म से हंसाना मुश्किल होता जा रहा है। ऐसे में दोनों को ब्लेंड कर अमर कौशिक इस बार क्रिएचर कॉमेडी लेकर आए हैं। हालांकि इससे पहले वो फिल्म स्त्री से हॉरर कॉमेडी के जॉनर में खुद को साबित कर ही चुके हैं। अमर कौशिक की ये खासियत रही है कि वो अपनी कहानी से लोगों को हंसी से लोट देने में काफी यकीन रखते हैं। फिल्म भेड़िया के साथ भी कुछ ऐसा ही होता है। फिल्म देखने के दौरान आप जोर जोर से हंसते हैं और कई सीन में डरते भी हैं। फिल्म में आज के सोशल मीम्स का भी बड़े ही स्मार्ट तरीके से इस्तेमाल किया गया है, जिससे दर्शकों की रिलेटिबिलिटी बढ़ती जाएगी। पहले भाग की एडिटिंग कसी हुई है और इंटरवल तक आपको बांधी रखती है। वही सेकेंड हाफ के बाद फिल्म की रफ्तार थोड़ी स्लो हो जाती है और क्लाइमेक्स तक पहुंचते पहुंचते फ्लैट होती हुई नजर आती है। फिल्म अचानक से एक सरप्राइज एंट्री होती है, एक हंसते हुए नोट पर कहानी खत्म होती है। फिल्म का एंडिंग ओपन रखी गई है ताकि लोगों के रिस्पॉन्स पर इसके सीक्वल के बारे में सोचा जाए। ओवरऑल फिल्म की कहानी पक्ष थोड़ा सा ढीला है, लेकिन कॉमेडी के लाइंस, बेहतरीन विजुअल्स की दमदार एक्टिंग फिल्म की इसकी कमजोरी को खूबसूरती से ढक लेते हैं। तो सीन्स बेहद ही इम्परफेक्चुअल रहे हैं, जो कि सोशल मैसेज देने के साथ साथ आपको सोचने पर मजबूर भी कर देते हैं।
मसलन जब भेड़िए के सामने खड़े होकर ट्राइब सरताज अपने सिर झुकाते हुए नमस्कार करते हैं, वो सीन तो आपका दिल ही जीत लेता है। इसके अलावा वरुण धवन और अभिषेक द्वारा बोले गए फिल्मी जोक्स फ़िल्म के मूड को लाइट करते हैं। फ़िल्म एंटरटेनमेंट के साथ साथ आपको स्ट्रॉन्ग मैसेज भी देती है, जिसे इग्नोर नहीं किया जा सकता है। थ्री में दिखाई जाने वाली इस फ़िल्म को लेकर टेक्निकल टीम पर बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी थी। पूरी टीम ने उम्मीद से बेहतर काम किया है। विजुअल इफेक्ट्स पर बहुत मेहनत की गई है। वीएफएक्स और बेहतरीन सिनेमेटोग्राफी से भेड़िया और जंगल का डार्क वर्ल्ड सक्सेसफुली क्रिएट होता है और जिसकी दुनिया में आप प्रवेश करते हैं। वरुण धवन की इस फ़िल्म में परफॉर्मेंस देखकर यही लगता है कि उन्हें आगे चलकर और भी सीरियस और इंटेंस रोल एक्सप्लोर करने चाहिए। भास्कर के रूप में वरुण धवन ने सरप्राइज़ ही दे दिया है। फ़िल्म में उनकी मेहनत साफ़ झलकती है, चाहे बॉडी बनाने की बात हो या फिर इंटेंस एक्टिंग, वरुण धवन कहीं भी आपको निराश नहीं करते हैं। स्क्रीन स्पेस कम होने की वजह से कृति सेनन का काम उतना निखर कर नहीं आता है। हालाँकि बेड डॉक्टर के रूप में उनका लुक रिफ्रेशिंग लग रहा है। दोस्त के रूप में पालिन कबाब और दीपक डोबरियाल का काम भी उम्दा लग रहा है, पर भाई के रूप में अभिषेक बनर्जी यहाँ बाजी मार जाते हैं। एक दो जगह को छोड़ दिया जाए तो पूरी फ़िल्म के दौरान अभिषेक बनर्जी के वन लाइनर्स कॉमेडी से भरपूर मासूम सा चेहरा आपका दिल ही जीत लेगा। वेल वरुण धवन के फैंस के लिए फ़िल्म किसी ट्रीट से कम नहीं है। आपके फेवरेट एक्टर को भेड़िए के रूप में देखकर वो निराश नहीं होंगे। ओवरऑल ये फ़िल्म एक एंटरटेनमेंट के साथ साथ गहरा मैसेज भी दे जाती है, जिसे समझना काफ़ी ज़रूरी है। इस फ़िल्म को थ्री में देखने का अपना अलग ही मज़ा होगा तो इसे वीकेंड फैमिली के साथ इसका लुत्फ आप उठा ही सकते हैं। तो दोस्तों, इसको लेकर क्या है आपकी राय? फ़िल्म भेड़िया को लेकर आप क्या कहेंगे? कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।